पिर्डी क्लासेज में आपका बहुत-बहुत स्वावत और अविनंदन हैं। देखे इस वीडियो के मार्ध्यम से हम लोग कुछती मात्पूल पुरस्ण बिद्धुधारा से देखेंगे जो बार-बार वन्डे एक्जाम में पूछा गया है। तो आज का पहला कोस्चन है कि बिद्धुत अवेश का मात्रक है तो बिद्धुत अवेश का मात्रक होता है कुलाम क्या होता है। आप एक किसी भी इलक्टिक इंस्ट्रुमेंट पर देख सकते हैं जिससे बिद्धुत अवेश का मात्रक होता है। प्रोटान करते हैं जो निगेटिव होता है उसे क्या करते हैं इलक्टान करते हैं जो बिद्धुत अवेश का मात्रक होता है। बिद्धुत धारा कौन परवाहित करता है तो मुक्ट इलक्टान बिद्धुत धारा परवाहित करते हैं। अब देखें मुक्ट इलक्टान जीश दिशा में जाता है उस दिशा के बिप्री दिशा में बिद्धुत धारा परवाहित होता है। तो अगला कोशन है कि बिद्धुत भीभव का मात्रक होता है बिद्धुत भीभव का मात्रक बोल्ट होता है बिद्धुत भीभव का मात्रक क्या होता है बोल्ट होता है अगला कोशन है कि बिद्धुत धारता का मात्रक है बिद्धुत धारता का मात्रक है तो बिद्धुत ध स्थारिता का मातरक होता है अगला Q Jeśli वैद्दु धारा का मातरक है तो वैद्दू धारा का की दवर को क्या करते है बिद्धुधारा करते हैं बिद्धुधारा ब से मापी जाती है तो मपी जाती है अमीतर से अगला कोर्शन है कि क्या होता है एक क्या होता है इससे एक हो कीसे इक और दूसरों चालख रहला उसके एक और दूसरे पीछ मतलब पाले और दूस्ते सीरे के बीच में जो विभान का अंतर होता है उसे भी भुवानतर करते हैं लेकिन यह साइंस में एक गलत हो जाएगा इस पे नंबा नहीं मिलेगा लेकिन लेखना होता हम कहा सकते हैं कि एक अंक धनावेश को एक अंक धनावेश को अनंत से बेढू चेत में लाने में जितना कार करना पता है उसी को विभवानतर करते हैं अगला कोशन है कि प्रतिरोध का मात्रक है तो प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ओम होता है इससे किसे परदर्शित करते हैं तो ओम ऐसे इसका साइन होता है इससे इसको परदर्शित करते हैं अगला कोशन है कि विशीष्ट प्रतिरोध का मात्रक है विशीष्ट प्रतिरोध का मात्रक है तो विशीष्ट प्रतिरोध का मात्रक महो या ओम पर मैनस एक मतलब प्रति ओम होता है सीमेन भी होता है तो ध्यान दिजेगा इसको रट लिजेगा यहां से एक कि आप्षन इंपर्टेंट है क्योंकि विशिष्ट प्रति रोज का मात्रा तीनों होता है महो भी होता है प्रति ओम भी होता है और सीमेन भी होता है अगला कोशन है कि विशिष्ट चलकता का मात्रब है विशिष्ट चलकता का मात्रब प्रति ओम मीटर होता है यानि कि इसको अगला कोश्चन है कि फ्यूज तार बने होते हैं तो फ्यूज तार बने होते हैं, अur कर सकते हैं सिठी ताब दियार करना चाहते हैं सिता टी यानी कि я आँए तो उप्रोुक्त सभी सकते हैं यानिकी फ्यूजटाद सीचाब ताब discussion फ्यूक्त digging अगला कोश्चान है कि घरेलू वाइरिंग होती है घरेलू वाइरिंग होती है तो घरेलू वाइरिंग हम लोग देखते हैं कि दो समानतर तार गई होती है यानि कि समानतर क्रम में हुई होती है जो घरेलू वाइरिंग होती है वो समानतर क्रम में की जाती है लेकिन जो जैसे हम लोग देखते हैं साधी वीवा या दिपावुलि पे जो जलती और बुझती है ओलाइट श्रिर्वीकरम में जोड़ी गई होती है अगला कोशन है कि घरों में आने वाली घरों में जाने वाली बिजली की अबरीती होती है बिजली की अबरीती होती है जो घर में हम लोग यूज कते हैं उपयोग कते हैं उसकी अबरीती 50 हर्टरज होती है पचास हर्टज उसकी अब्रीती होती है तो यहां से एक कोशन यह बनता है कि अब्रीती का मात्रक क्या है तो अब्रीती का मात्रक हर्टज होता है अब्रीती किसे कहते है तो एक सेकेंड में की गई डोलनों के संख्या को अब्रीती कहते है एक सेकेंड में जितनी बार कोई बस दोलन करने में जितना समय लगता है, उसे और अवर्ट काल काते हैं डोनों का गुलनफल एक हो जाता है, यानि हम अब रेती इक्वल लेख चैने हैं, एक बटे और अवर्ट काल अगला कोशन है कि घरेलू बिजली की धुरूता प्रती सेकेंड बडलती है मतलब जो घर में बिजली आती है उसकी धुरूता प्रती सेकेंड कितनी बार बडलती है तो सो बार प्रती सेकेंड बडलती है यानि कि इसकी अब ब्रेती कितनी होती है पचास हर्टज होती है अगला कोशन है कि घरों में जाने वाली बिद्दु धारा की दिशा एक चक्र में कितनी बार बदलती है एक चक्र में जो घरों में बिद्दु धारा जाती है वो एक चक्र में कितनी बार दिशा बदलती है तो दो बार दिशा बदलती है अगला कोशन है कि घरों में जाने वाली धीडू-धारा होती है निएची करेंट होता है एसी होता है और दीष्ट धारा को हम डीजी कहते हैं मतलब जो अगला कोश्चन है कि घरों में उपयोग की जाने वाले विध्धुत होती है मतलब की जाने वाले विध्धुत होती है एंस्ट्रूमेंट हैं वह समय है या अधिक छमता वाले जो भी इंस्टूमेंट होते हैं वो 15 Ampere पे चलते हैं मतलब आप लोग देखेंगे तो आप लोग इसका सबसे सिंपल उडाड़ा देख सकते हैं अपने घरों में जो पलग लगे रहते हैं पलग जिससे हम साकिट में लगाते हैं तो उस पे लिखा गया होता है कितने Ampere का है तो जो बलब हम जलाते हैं वो सिंपली 5 Ampere का होता है लेकिन अगर वही हीटर हो गया वासिव मशीन हो गया ये सब 15 Ampere पे चलते हैं तो अगला कोश्चन है कि फ्यूज तार का गलनांग होता है फ्यूज तार का गलनांग बहुत निम्न होता है फ्यूज तार जो होते हैं उनकी गलनांग क्या होती है बहुत निम्न होती है और फ्यूज तार मतलब फ्यूज वायर हमेशा मेंस वायर में जोड़े जाते हैं जो मेंस तार होता है मेंस वायर होता है उसी में फ्यूज वायर को जोड़ा जाता है अगला question है कि MCB का पूरा नाम क्या है तो देखिए पहले fuse star मतलब आज बहुत जगह fuse star के जगह पे MCB का परियोग किया जा रहा है MCB का परियोग किया जा रहा है यानि इसको हिंदी में कहते हैं लगू परिपथ बिच्छे डग लगू परिपथ बिच्छे डग लगू परिपथ बिच्छे डग करते हैं यानि कि इसका full form होता है miniature circuit breakers miniature circuit breakers होता है इसका full form क्या होता है miniature circuit breakers होता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजे सब्सक्राइब कर दीजे और सेयर कर दीजे धन्यवाद दोस्तो